मध्यपदेश के ग्वालियर से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जहां पर भैस ने नई बनी जड़क पर गोपर कर दिया फिर ग्वालियर में नगरनेगम ने डेरी संचालक मालिक पर दस हजार रुपे का जुर्माना ठोग दिया भैस मालिक बैताल सिंग ने नगरनेगम में जुर्माने की राशी जमा करा दि है खबरों के मुताबिक कुवालियर के सीरोल इलाके में डीबी सिटी डोट को नया बनाया जा रहा था इसी दोरान नगरनेगम के कमिशनर काम का जाइजा लेने महां पहुंचे थे तबी उन्होंने देखा कि सडक से गुजरती भैंसों ने उस पर गोबर कर दिया है यह उन्हें ठीक नहीं लगा और उन्होंने भैंस के मालिक के खिलाफ जुर्माना ठोक दिया ऐसा बताया जा रहा है कि तीन बार कोशिश करने के बाद भी भैंसे नहीं हटी तबी वहाँ पर उनका मालिक बैताल सिंग आ गया भैंसों को अपनी साथ ले गया इस पर निगम आयुक्त ने सडक पर गोबर कराने पर ततकाल जुर्माना करने का आदेश दे लिया आपको बता दे नगनिगम के इस एक्शन से लोगों में डर का मौहल पैदा हो गया है हर कोई सडक पर गंद की करने से बच रहा है नगनिगम के अधिकारियों का कहना है कि सडक पर गंद की करता हुआ जो भी दिख जाएगा उस पर निगम की तरफ से जुर्माना लगाया जाएगा न्यूस टेक्स